आउसे बिल्लाही में शेटवाने रॉचीम बिसमिल्लाय रॉख्माने रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मुफिन एक बार फिर आप लोगों के साथ MTH 302 बिजनिस मैथेमेटिक सेंट स्टेटिस्टिक की असाइन्मेंट नमबर वन के साथ दोस्तों जिन दोस्तों ने अबी तक मेरा चैनल सब्सक्राइबं नहीं कीया है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें तक के मेरी हर आने वाली जुटेओ है वो आप लोगों तक पहुँछ सके और आपभी मौषिन भाई की वीडियो सेाइड आज में और कुछ सीख 9,000 according to the company's policy, casual leave are 12 days per year and earned leave are 24 days per year and normal working days are 22 per month. Find the total cost of leave as percent of gross salary. इसमें देखें हमें दो चीज़ें पुछी गई हैं. एक total cost of leave percentage में of gross salary और फिर हमें इसमें gross salary नहीं दी हुई, वो भी हमने calculate करनी. इसमें second question है, if an employee deposit Rs. 2000 at the end of each year into his company, plan which pay 7% interest compound quarterly, how much will have in the account at the end of 5 year? एक बंदा है, जो 2,000 हर साल जो है deposit करवा रहा है आकाउंट के अंदर और 7% interest मिल रहा है, जी compounded quarterly हर 4 माह के बाद, तो at the end of 5 year, उसके अकाउंट में कितने पैसे होंगे, हमने यह बताना. तो चलिए हम लोग इस assignment की solution की तरफ चलते हैं. देखें दोस्तों, इस assignment को solve करने पहले जो हमारा first question है, उसमें हमें बताया गया कि हमने percentage of cost बतानी है with respect to the gross salary leave की. तो हम सबसे पहले जो है gross salary calculate करेंगे, तो gross salary होती है हमारी basic salary plus हमारे जो allowance fees हैं वो, अब इसमें हमारी basic salary वो 18,000 है और जो allowance fees हैं वो 9,000 हैं तो इस तरह हमारा जो total बांद है gross salary वो 27,000 बन गया. अब हमने क्या करना है, find total cost of leave as percent of gross salary हमने यह find करना है, total cost of leave as percentage of gross salary के वो gross salary का कितने percent बनता है इसमें cost of casual leave हमसे पहले calculate करेंगे, ठीक है जी क्यूंके हमें casual leave दी गई है और दूसरा हमें जो leave दी गई है, वो हमें earn leave दी गई है, इसके लावा और भी होती है, medical leave होती है या कुछ और leave होती है, तो वो हमसे नहीं पूछी गई, इसलिए हम उनको calculate नहीं करेंगे तो हमने समसे पहले graph salary calculate की, फिर हमने cost calculate करेंगे, casual leave की और earn leave की क्यूंके हमें फिरफ दो ही leave दी गई है, अब देखें, जो हमें casual leave दी गई है, वो 12 दी गई है, और जो हमें earn leave दी गई है, वो 24 दी गई है तो हमने 12 लेखा divided by 22, 22 means working days के हमारे working days एक month के अंदर कितने multiply by 12, 12 यहां पर इसलिए लिए लिए एक खा गया क्यूंके एक साल के अंदर 12 months होते हैं, इसलिए हमने इसको multiply by 12 कर दिया क्यूंके we are working 22 days in each month for 12 months, उसके बाद multiply किया 27,000, 27,000 जो हमारी graph पे आ गई, फिर multiply किया, इसको 12 के साथ, इसको multiply 12 के साथ इसलिए किया क्यूंके हमें हर माँ 27,000 मिल रहा है और वो 12 माँ मिल रहा है एक साल के लिए, और हम जो cost calculate कर रहे हैं का यूए लेव की, वो भी एक साल की कर रहा है, और उसके बाद हमने इसको आगे solve किया तो हमारे पाद 12 divided by 24, क्यूंके 22, 12, इसके बाद हमने इसके बाद हमने अर्ण लीव की cost निकलनी है वो भी वैसे वैसे ही है, 24 हमारे पास जो है वो लीव आ गई, अर्ण लीव ठीक है जी, divided by 22 वर्किंग डेज आ गया, मल्टिप्लाइब है, 12, 12 महीने आ गए, एक साल के और 27,000 हमारी ग्रॉफ पर आ गई, और 12 वह फिर महीने आ गए, तो इसी तरह आगे जब solve किया तो 24,000 divided by 24,000 वर्किंग तीन लाग 24,000 और इसको जब हम आगे solve किया तो 29,457 हमारे पास आ गया, इस तरह जब हम total cost यह कास्ट ऑफ कायूल लीव प्लस कास्ट ऑफ अर्न लीव, तो हम 14,500 वर्किंग को जमा करेंगे 29,454 के साथ, तो यह 14,500 वर्किंग तो यह हमारी ग्रॉफ वर्किंग का कितने परफेंट है, वह कैसे calculate करेंगे, यहां पर हमने equals लगाया, equals लगाने के बाद हमारे पास आ ग 24,181 यह हमारी total cost आ गए, leave की, casual की और unleave की, उसके बाद हमने इसको divide किया, बारा-बारा मन्त हो गए जी, इसके बाद 27,000 वर्किंग और multiply by 100% निकालने के लिए आ गया, जी, 24,181 और उसके divide किया, हमने 27,000 को जब उसके 12 के बाद वर्किंग तो यह 3,20,000 बार multiply by 100% के लिए आ गया, तो यह हमारे पास 0.1363 यह आ गया, जब हमने 24,181 के को divide किया, 3,20,000 के साथ, जब हमने इसको multiply by 100 किया, तो यह हमारे पास 13 इशारिया, 63 आ गया, और that is the cost of casual leave and earned leave in a percentage with respect to the gross salary, तो यह हमारा जो first question है, यह इस तरीके से solve हो जाएगा, आगे हमारा second question है, जी, second question में हमने क्या किया है, हमें एक 2000 पे पर मन्थ हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, 7% हमारा rate है, पांच सालों के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो formula future value के लिए क्या है, यहां पे पीवी, multiply by one plus i divided by m, और m जरब n, तो हमने 2000 लिया, उसके साथ multiply by into one plus i, हमारे पाफ साथ परसेंट है, तो 0.07, 0.07 जो है, अगर हम साथ को तक्सीम करेंगे, 100 के साथ, मतलब fraction में निकालने के लिए और पास 0.07 और इसकी पावर बीस, बीस कैसे हा गया जी, एम जो है, वो हमार हमारे पास interval होता है, वो हमारे पास quarterly है, तो 4 आ जाएगा, and जो हम नमबर of year होते है, पांच है, 4 और पांच तो 20 आ जाएगा, तो 2000 into 3.869, 6 आ जाएगा, तो जब हम लिए कॉपस में multiply करेंगे, तो हमारे पास जो है, वो 7749 आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से हम इसको solve करें करेंगे, तो दोस्तों ये थी हमारी अफैनमेंट MTA 302 की मौफिन भाई को दौा में याद रखें, मौफिन भाई की website देखते रही है, और YouTube चैनल भी देखते रही है, और सीकते रही है, Thank you very much दोस्तों, अलाहाफिव